Hello guys, welcome back to this channel. Guys, हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे mpc यानी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी। आपको जैसा कि मैंने अपडेट किया था, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के Shaktikanta Das जी जो कि गवर्नर हैं, इनको प्रेजेंट करना था। तो mpc के ज़रिए क्या मिला है बैंकों को और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को, और क्या रहने वाले हैं inflationrate, क्या स्टेबलाइज रहेगा या नहीं रहेगा। कुल बहुत सारी बातें हुई, लेकिन उसमें से कुछ पाँच छः मोटे-मोटे पॉइंट मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा, तो बने रहिएगा एंड तक और आपको समझना होगा कि एक्चुअली में क्या हुआ। देखिए, सबसे पहले मैं बात करूंगा आप लोगों से जीडीपी के बारे में। Shaktikanta Das जी जो हैं जीडीपी की Forecasting करते हैं फिस्कल ईयर 2022 को। आपको जैसा कि पता है, कोविड नाइन्टीन की वजह से हमारे कंट्री की जो जीडीपी है नेगेटिव में चली गई थी और कोविड नाइन्टीन से रिलीफ पाने के लिए वैक्सीनेशन ड्राइव चल रही है और वैक्सीनेशन प्रोसेस कंटिन्यूअस चलता रहेगा, जिससे हमारे देश की जीडीपी जो है इम्प्रूव होती हुई दिखाई देगी। और ये करंट फिस्कल ईयर जो कि आपको पता है थर्टी फर्स्ट मार्च twenty twenty, twenty twenty को, ट्वेंटी ट्वेंटी वन को बेसिकली ख़त्म हो जाएगा, फिस्कल ईयर 2021, राइट। तो फिस्कल ईयर 2022 जो शुरू होगा फर्स्ट अप्रैल 2021 से। फिस्कल ईयर 2022 के लिए जो जीडीपी की Forecasting करी गई है mpc मीटिंग में Shaktikanta Das जी के द्वारा, जो कि 10.5% से ज़्यादा बताई जा रही है। यानी अगर 10.5% के आसपास भी अगर जीडीपी हमारे कंट्री की निकल के आती है तो एक बहुत बड़ी बात होगी और ये बहुत बड़ी बात होगी, राइट। तो देखते हैं कि क्या होता है। जीडीपी जितना ज़्यादा अच्छा होगा, डेटा इसका जितना ज़्यादा बढ़िया होगा, उतना ही ज़्यादा Stock Market के लिए बढ़िया रहेगा, राइट। ओके, सेकेंड पॉइंट की अगर हम बात करें तो रिटेल इन्वेस्टर्स जो होते हैं ना, रिटेल निवेशक, उनके भले के लिए एक बहुत बड़ी अच्छी चीज़ करी गई है इस mpc की मीटिंग में। वो ये है कि जैसे मान लीजिए हम और आप एक जो रिटेल इन्वेस्टर्स होते हैं उनको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के जरिए अगर कोई बॉन्ड ले आना होता है या किसी बॉन्ड में निवेश करना होता है तो ब्रोकर के जरिए करते थे। लेकिन अब क्या वो क्या होता था ना कि उससे हर इन्वेस्टर जो है अप्रोच नहीं कर पाता था, यानी हर इन्वेस्टर्स के लिए आसान नहीं होता था, वो कॉम्प्लिकेटेड सिचुएशन होती थी। तो उसको ईज़ करने के लिए यहाँ पे Shaktikanta Das जी जो है mpc के जरिए गिल्ट अकाउंट ओपन करेगा, यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है आपका गिल्ट जी I L T, जी हाँ मैं जी I L T की बात कर रहा हूँ, एक गिल्ट अकाउंट खोला जाएगा।
ठीक है, एक रिटेल इन्वेस्टर का। उस गिल्ट अकाउंट को आपको खुलवाना कहीं और नहीं होगा, वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास में ही खुलेगा, राइट। तो गिल्ट अकाउंट के जरिए जो है आप किसी भी गवर्नमेंट बॉन्ड के अंदर जा कर के डायरेक्टली निवेश कर पाएंगे। यहाँ पे क्या होगा कि आपको जो रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है ना गवर्नमेंट बॉन्ड के जरिए, वो थोड़ा ज़्यादा अट्रैक्टिव होता है, जिसको लेकर के आपको इन अप्रोच करने में दिक्कत नहीं होगी अगर आपका इंटरेस्ट बनता है तो। ऑब्वियसली बनेगा, आपको अगर बैंक देता है तो सात परसेंट छः परसेंट चलो देता है, और अगर आपको कोई बॉन्ड दे रहा है दस परसेंट या आठ परसेंट का, तो ऑब्वियसली आप बॉन्ड को अप्रोच करोगे, राइट। लेकिन बॉन्ड को अप्रोच करना जितना ज़्यादा आपके लिए कॉम्प्लिकेटेड नहीं होगा, उतना ही ज़्यादा आपके लिए बढ़िया रहेगा। तो आपके भलाई के लिए, इन्वेस्टर्स की भलाई के लिए, रिटेल इन्वेस्टर्स की भलाई के लिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की mpc पॉलिसी जो अभी आज हेल्ड हुई है, उसके अंदर गिल्ट अकाउंट के जरिए एक इजीनेस प्रोवाइड करने की कोशिश की जाएगी। ओके, अब नेक्स्ट पॉइंट मैं आपसे बात करूंगा इस मीटिंग के अंदर जो देखा गया है marginal standing facility MSF। Marginal standing facility MSF, इसका मतलब क्या है? ये एक तरीके की एक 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 ऐसा ऑप्शन होता है बैंक्स के लिए जिसको यूज़ करके बैंक्स के पास जब कैश क्रंच चल रहा होता है तो वो उस समय फंडिंग कर पाते हैं। मतलब समझने का आपका मतलब इसको सीधे सीधे समझिए कि मान लीजिए बैंक के पास पैसे ख़त्म हो जाते हैं, उस केस में वो क्या करता है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास जाता है और मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी के ज़रिए वो फंड उठा सकता है। Marginal standing facility Reserve Bank of India की तरफ से एक नया एक तरीका है जिसके ज़रिए कोई भी बैंक अपनी फाइनेंशियल नीड को पूरी करना चाहता है कैश क्रंच टाइम पे, तो वो rbi को अप्रोच कर सकता है। एमएसएफ के लाने का मेन मकसद यही था रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का, क्योंकि इस पैंडमिक के चलते बहुत दिक्कत हुई है हमारी इकोनॉमी में, तो इकोनॉमी में कैश फ्लो बना रहे जिसको ले करके रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी लेके आया था ताकि बैंकों को दिक्कत ना आए। और इसके लिए जो टाइम विंडो है उसको बढ़ा दिया गया है थर्टीएथ सितंबर 2021 के लिए, मतलब तीस सितंबर थर्टी सितंबर 2021 तक के टाइम में कोई भी बैंक अगर फाइनेंशियल दिक्कत से गुजर रहा है, क्राइसिस हो रही है, तो वो मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी के अंदर जा करके रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से लोन उठा सकता है। ओके, नेक्स्ट पॉइंट की मैं बात करता हूँ आपसे।
reporate और रिवर्स reporate, जैसा कि मैंने आपको इससे पहले वाली जो वीडियो थी जिसके अंदर मैंने आपको बताया था mpc पॉलिसी आज होनी है, तो उसके अंदर बताया था कि reporate और रिवर्स reporate को ऑलमोस्ट लगभग अनचेंज रखा जाएगा। तो यहाँ पे कुछ ऐसा ही हुआ है। reporate और रिवर्स reporate की मैं बताऊंगा, लेकिन उससे पहले आपको पता भी होना चाहिए ना कि reporate होता क्या है, रिवर्स reporate होता क्या है, राइट। अगर आप लोगों को नहीं पता है तो मैं आपके समझने के लिए मैं समझाना चाहता हूँ। reporate का मतलब होता है कि जब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया अपना पैसा बैंकों को देता है लोन के रूप में, तो वो क्या करता है, वो चार्ज करता है फोर परसेंट, राइट। तो इस बार फोर परसेंट का reporate रखा गया है इस करंट mpc की मीटिंग के जरिए, राइट। वही अगर बैंक्स अपना पैसा अगर लोन देते हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को, उस केस में बैंक्स चार्ज करते हैं, उसको बोलते हैं रिवर्स reporate. और सीधे सीधे समझिए, बैंक को रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया अगर अपना पैसा लोन देता है किसी बैंक को, तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को एक इंटरेस्ट मिलता है जिसे हम reporate बोलते हैं। वहीं अगर कोई बैंक अगर किस रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को लोन देता है तो उस केस में बैंक, बैंक को इंटरेस्ट मिलेगा, उसे हम रिवर्स reporate बोलते हैं। तो हमारी जो ये mpc मीटिंग हेल्ड हुई है इसके अंदर reporate को फोर परसेंट रखा गया है और रिवर्स reporate को three point three five percent रखा गया है। अब यहाँ एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि रिवर्स reporate कम क्यों रखा गया है reporate से। तो देखिए यहाँ पे क्या होता है कि ये रखा गया नहीं है, रिवर्स reporate जनरली आमतौर पे देखा गया है कि आप देखेंगे तो reporate से कम रखा जाता है। इसके पीछे एक मैथ्स है। मैथ्स ये है कि reporate अगर कम ज़्यादा रहेगा, रिवर्स reporate कम रहेगा, तो इससे क्या होता है कि जो बैंक्स हैं अपना पैसा जो है ज़्यादा से ज़्यादा वो पब्लिक में बांटेंगे, यानी लोन के रूप में डिसबर्स करेंगे, वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के पास पार्क कम करेंगे, जिससे इकोनॉमी में कैश फ्लो लिक्विडिटी बनी रहे, उसकी कोई कमी ना आए, राइट। वहीं reporate को ज़्यादा इसलिए रखा जाता है ताकि उससे क्या हो कि बैंक्स जो हैं वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से कम से कम लोन लें, ताकि उनको ज़्यादा से ज़्यादा पब्लिक से फंडिंग उठा सकें। आप मेरी बात समझ रहे हैं? यहाँ पे हो क्या रहा है, क्या हो रहा है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, ये shaktikantadas जी, ये गवर्नर है हमारे बैंकिंग सेक्टर का। बैंकिंग सेक्टर का गवर्नर जो होता है या जो सेंट्रल बैंक होता है, जिसे कि हमारे देश का रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, वो सारे बैंक्स को क्या करता है, एक जगह से सेंट्रलाइज्ड होकर के गवर्न करता है। और उसका मेन मोटो होता है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का कि वो बैंक और जो पब्लिक है उनके बीच में कैश का फ्लो जितना फास्ट होगा, जितना स्मूथ होगा, जितना हर्डल लेस होगा, उतना ही ज़्यादा कैश, उतना ही ज़्यादा हमारे देश की इकॉनमी बढ़िया होगी, अच्छी होगी, मजबूत होगी, स्टेबल होगी, राइट। तो उसी पर्पस को ध्यान में रखते हुए रिवर्स reporate को कम रखा जाता है और रेपो रेट, reporate को ज़्यादा रखा जाता है, राइट। तो इस बार ऐसा हुआ। अब बात करते हैं नेक्स्ट पॉइंट की जो इस मीटिंग के अंदर डिस्कस किया गया है। मैं मोटे-मोटे कुछ पॉइंट्स के ऊपर बात कर रहा हूँ, बातें तो बहुत करी गई हैं shaktikantadas जी के द्वारा, लेकिन एक और पॉइंट है जिसके ऊपर मैं आप लोगों से डिस्कशन करूँगा, वो है स्टेबल इन्फ्लेशन, यानी inflationrate को स्टेबलाइज करने की बात कही गई है shaktikantadas जी ने। inflationrate जितना कम होगा उतना ही सही रहेगा कैश का फ्लो बनाए रखने के लिए। ऑब्वियसली अगर मार्केट में आप कोई चीज़ खरीदने जाते हो, अगर वो चीज़ महँगी हो जाए तो आपका खरीदना कम हो जाएगा। क्यों? क्योंकि आप उसको यूज़ करना कम कर दोगे, राइट। जैसे मान लीजिए एग्जांपल से समझिए, आपको अच्छे से समझ में आएगा। लेट से कि आप जो है, लेट से कि आप नहाने का एक साबुन भी खरीदने जाते हो, तो सपोज़ करो कि फिफ्टी रुपीज़ का एक डिटॉल का एक बार सोप लेके आ रहे हो, और वही डिटा डिटॉल जो है, डिटॉल सोप जो है फिफ्टी रुपीज़ का ना हो करके आने वाले टाइम में मान लो सेवेंटी रुपीज़ का हो जाता है, तो आपका खपत करने का जो रेट है, जो आपका कंज्यूम करने का रेट है, या तो वो आपका बहुत ड्रेस्टिकली डाउन हो जाएगा या तो आप उसको यूज़ करना ही बंद कर दोगे। तो इससे हुआ क्या? हुआ ये कि मार्केट के अंदर आपकी जेब से पैसा जाना रुक गया, तो मार्केट के अंदर कैश फ्लो रुक गया, समझ रहे हैं, लिक्विडिटी शॉर्ट हो गई। तो इसी चीज़ को रोकने के लिए inflationrate को स्टेबलाइज करना बहुत ज़रूरी होता है, जो कि हमारे shaktikantadas जी इसके लिए Forecasting करके बताया है कि जो first half of fiscal year 2022 होगा, यानी नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर जो स्टार्ट हो रहा है फर्स्ट अप्रैल से, वो सितंबर 2022 यानी फर्स्ट हाफ ईयर के लिए हम बात करें तो इन्होंने बताया है, Forecasting करी है कि 5% से लेकर के 5.2% तक हो सकती है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स यानी सीपीआई, राइट। और ये पहले क्या है, 4.6 टू 5.2% के आसपास है, ओके। अच्छा, एक पॉइंट और मैं आप लोगों से यहाँ डिस्कस करूँगा कैश रिजर्व रेशियो के बारे में। बैंकिंग सेक्टर में ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट टर्म होता है कैश रिजर्व रेशियो।
देखिए, बैंक्स के पास जो भी फंड लोन आता है, लोन नहीं बेसिकली जो डिपॉजिट्स आते हैं उसका एक सर्टेन परसेंट जो होता है रिजर्व के रूप में बैंकों को रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया यानी rbi के पास पार्क करना होता है, राइट। क्यों? क्योंकि एक इमरजेंसी की सिचुएशन से बचने के लिए या उससे निपटने के लिए ये कंपलसरी है। तो 3.5 से लेकर 4% के आसपास का crr यानी कैश रिजर्व रेशियो जो है इस mpc मीटिंग के ज़रिए बताया गया। तो ये कुछ कुछ पॉइंट्स थे जिनके ऊपर आप लोगों से मुझे लगा कि बात करना चाहिए, तो मैंने किया। आपको ये कैसा लगा, कैसी information लगी इस mpc मीटिंग की, और क्या आपका विचार है, आप क्या सोचते हैं इसको लेकर के, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। So this is all guys, if you are new to this channel make sure to hit the subscribe button and press the bell icon to get notifications properly for each videos. And lastly, if anybody who is new to stock market interested to open Demat or trading account, there is a link in description box of the same video, right? And you can click on that link to open your account in Upstox. See you next time. Till then, take care.